Hello guys, good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज का practice set नंबर 13 और होप सो फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, आप सभी इसके प्रॉपर नोट्स भी तैयार कर रहे होंगे। तो गाइस आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने आज की क्लास को। किस देश के सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? तो राइट आंसर फ्रांस के सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक के नाम से जाना जाता है, इसे आप याद रखेंगे। वहीं फ्रांस की कैपिटल क्या है? तो पेरिस फ्रांस की कैपिटल है। एफिल टावर किस कंट्री में है? तो वो भी फ्रांस में है, इसे भी आप याद रखेंगे। यहाँ से थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। ब्लू बुक किस कंट्री के दस्तावेज है, किस कंट्री की डॉक्यूमेंट्स रिपोर्ट गवर्नमेंट रिपोर्ट को कहा जाता है ब्लू बुक? तो वो आंसर क्या हो जाएगा? British. British government blue book से रिलेटेड है। Grey book Japan and Belgium. Grey book क्या है? Japan and Belgium. वहीं ग्रीन बुक की यदि हम बात करें तो इटली एंड ईरान। क्लियर है? Green book Italy and Iran. Orange book की यदि मैं बात करूं तो ऑरेंज बुक किससे रिलेटेड है? नीदरलैंड से। नेक्स्ट आता है व्हाइट बुक। अब व्हाइट बुक किससे रिलेटेड है? भारत तथा ब्रिटेन का किसी विशेष टॉपिक पर, किसी विशेष टॉपिक पर रिपोर्ट जो होगा उसे व्हाइट बुक के नाम से जाना जाता है। तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट थे, इसे आप नोट्स तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का पद खाली हो जाए तो भारत के राष्ट्रपति का पद कौन संभालता है? तो राइट आंसर भारत का मुख्य न्यायाधीश दोनों की अनुपस्थिति में भारत का राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेगा, इसे आप याद रखेंगे। यदि राष्ट्रपति नहीं है तो उपराष्ट्रपति संभालेगा और दोनों नहीं है तो कौन संभालेगा? भारत का मुख्य न्यायाधीश संभालता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन की नायिका के रूप में किसे जाना जाता है? ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो अरुणा आसफ अली, अरुणा आसफ अली को भारत छोड़ो आंदोलन की नायिका के रूप में जाना जाता है। इन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट में सक्रिय रूप से पार्टिसिपेट किया था, भाग लिया था। वहीं अरुणा आसफ अली को ग्रैंड ओल्ड लेडी के नाम से भी जाना जाता है। क्या जाता है? ग्रैंड ओल्ड लेडी के नाम से जाना जाता है। वहीं ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये भी आप याद रख लेंगे कि दादा भाई नौरोजी को ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है और grand old lady Aruna Asaf Ali को। क्लियर है? भारत छोड़ो आंदोलन में महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था, ये भी याद रखेंगे। वहीं अब इंपॉर्टेंट और क्वेश्चन बताता हूं आपको, सुचेता कृपलानी से आपको क्या याद रखना है? प्रथम महिला मुख्यमंत्री रही सुचेता कृपलानी, और ये मुख्यमंत्री कहाँ की बनी थी? उत्तर प्रदेश की, भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री रही। वहीं सरोजनी नायडू से आपको क्या याद रखना है? सरोजनी नायडू भारत की प्रथम महिला राज्यपाल रही। वहीं सरोजनी नायडू को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि भारत कोकिला के नाम से जाना जाता है। सरोजनी नायडू की बुक कौन सी एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछी जाती है? The golden threshold. The golden threshold किसने लिखी? सरोजनी नायडू ने, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी बांध पर निर्मित जलाशय का नाम क्या है? तो राइट आंसर स्वामी राम तीर्थ सागर के नाम से भी जाना जाता है। ये भागीरथी और भील गंगा के संगम पर बना है। इसकी ऊंचाई कितनी है? 261 मीटर। कितनी है? 261 मीटर। भारत की सबसे ऊंचा डैम, सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध। क्लियर है? और सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो वो है हीराकुंड। कौन सा? हीराकुंड। और हीराकुंड कहाँ है? उड़ीसा में। इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सोने के सिक्के पहली बार किन शासकों के द्वारा चलाया गया? तो राइट आंसर भारतीय यूनानी शासकों के द्वारा भारत में पहली बार सोने के सिक्के चलाए गए थे। वहीं शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलाए? कुषाणों ने चलाए। और एक क्वेश्चन और बता दूं यहां से आपको कि शीशे के सिक्के, शीशे, शीशे के सिक्के किसने चलवाए? तो सात वाहनों ने, सात वाहन शासकों ने शीशे के सिक्के चलाए थे। इसे भी आप लोग याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया विंस फ्रीडम किसने लिखी है? तो राइट आंसर अबुल कलाम आजाद ने। कौन सी लिखी? India wins freedom. वहीं विंग्स ऑफ फायर किसने लिखी है? तो एपीजे अब्दुल कलाम। यहाँ कंफ्यूज नहीं होना, एपीजे अब्दुल कलाम ने विंग्स ऑफ फायर लिखी और इंडिया विंस फ्रीडम किसने लिखी? अबुल कलाम आजाद ने। ये याद रखना है। और एपीजे अब्दुल कलाम को क्या कहा जाता है? मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो राइट आंसर पत्रकारिता यानी जर्नलिज्म के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया जाता है। और इसके संस्थापक कौन थे? जोसेफ पुलित्जर इसके संस्थापक थे। और इसकी स्थापना कब होती है? 1917 में यूएसए में। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा लागू की गई थी। रोलिंग प्लान कौन सी गवर्नमेंट लेके आई थी? तो जनता सरकार रोलिंग प्लान लेके आई थी 1978 में। कब लाई थी? 1978 में। और इसको खत्म कर दिया गया, हटा दिया जाता है 1 अप्रैल 1980 को बाय इंदिरा गांधी गवर्नमेंट। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? तो राइट आंसर 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। वहीं उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है, इसे भी आप लोग याद रखेंगे। और दिन और रात बराबर कब होते हैं? तो वो होता है 21 मार्च एंड 23 सितंबर को, ये भी आप याद रख लेंगे, 23 सितंबर को। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैनफोर्ड क्रिप्स एक सदस्य था, तो किसका सदस्य था स्टैनफोर्ड क्रिप्स? लिबरल पार्टी का सदस्य था स्टैनफोर्ड क्रिप्स। अब क्रिप्स मिशन कब आता है इंडिया में? 1942 में। कब आया? 1942 में। और स्टैनफोर्ड क्रिप्स क्रिप्स मिशन के अध्यक्ष थे, इसे आपने याद रखना है। 1942 में आता है क्रिप्स मिशन और किसके द्वारा भेजा जाता है इनको? विंस्टन चर्चिल के द्वारा। विंस्टन चर्चिल लिबरल पार्टी के नेता थे और विंस्टन चर्चिल ने ही महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा था, इसे भी आपने याद रखना है। अब बात आती है वर्ल्ड वॉर सेकंड की। वर्ल्ड वॉर उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चला आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर, और इसी बीच आता है इंडिया में 1942 में क्रिप्स मिशन। अब क्रिप्स मिशन का क्या कहना था कि आप हमारा साथ वर्ल्ड वॉर में दीजिए, आप हमारा साथ वर्ल्ड वॉर में दीजिए, हम आपको आज़ादी दे देंगे। तो इसमें महात्मा गांधी ने इसको क्या कहा था? पोस्ट डेटेड चेक, इसे याद रखेंगे, पोस्ट डेटेड चेक कहा था किसको? क्रिप्स मिशन को महात्मा गांधी ने। यह डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अंग फुफ्फुस झिल्ली से घिरा होता है, यानी कि पेल्यूरा से घिरा होता है? तो राइट आंसर लंग पेल्यूरा से घिरा होता है। और लंग से आपको एक खास बात बता दूं कि आपका राइट साइड का लंग लेफ्ट साइड के लंग से बड़ा होता है, आप इसको ऑब्जर्व करके देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर देवेंद्रनाथ टैगोर ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी, इसे आप लोग याद रखेंगे। और तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब हुई थी? 6 अक्टूबर अठारह को देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा तत्वबोधिनी सभा की स्थापना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे? तो राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे भाई? दंती दुर्ग राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक थे। वहीं राष्ट्रकूट वंश के द्वारा क्या क्या चीजें बनवाई गई? तो राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा कैलाश मंदिर बनवाया गया। क्या बनवाया गया? कैलाश मंदिर। और एलोरा की गुफाएं किसने बनवाई? राष्ट्रकूटों ने एलोरा की गुफाएं भी बनवाई थी। ये डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवें सिख गुरु गुरु अर्जुन देव को किसने मरवाया था? राइट आंसर जहांगीर ने पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव को मरवाया था, यानी कि 30 मई 1606 को अर्जुन देव को जहांगीर के द्वारा फांसी दे दी जाती है। और ये क्यों दी जाती है? खुसरो की बगावत में सहायता करने के कारण गुरु अर्जुन देव को फांसी दे दी जाती है। वहीं आपको याद रखना है, सिख धर्म में 10 गुरु हैं। कितने गुरु? 10 गुरु हैं। पहले गुरु कौन है? गुरु नानक देव जी। और इनका जन्म कहाँ होता है? तलवंडी में। और गुरु नानक देव जी ने ही सिख धर्म की स्थापना की थी, इसे आपने याद रखना है। वहीं नौवें गुरु से भी आपको याद रखना है कि नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर थे। नौवें गुरु कौन थे? गुरु तेग बहादुर। और गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने करवाई थी? औरंगजेब ने। क्यों करवाई थी वो भी आपको बताता हूं। इस्लाम धर्म न कबूलने के कारण गुरु तेग बहादुर को औरंगजेब ने सर कलम करवा दिया था। क्लियर है? वहीं आपको दसवें गुरु से याद रखना है कि दसवें गुरु कौन थे? तो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी, जिन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की और इन्होंने गुरु का पद खत्म कर दिया और क्या कहा? गुरु ग्रंथ साहिब ही आपके अगले गुरु है। क्लियर है फ्रेंड्स? तो इसे आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, किस ऊतक के द्वारा पौधों के विभिन्न भागों में जल को पहुंचाया जाता है? अब पौधों में ऊतक देखिए, फ्लोएम और जाइलम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? फ्लोएम एंड जाइलम। अब फ से फ्लोएम और क्या होता है? फ से फल भी तो होता है, तो भोजन कौन पहुंचाएगा? फ्लोएम पहुंचाएगा, क्योंकि फ से फल, फ से फ्लोएम, तो फ्लोएम इसका आंसर हो जाएगा। और ज से जाइलम, ज से जल, क्लियर है? ज से जाइलम हो गया और ज से जल हो गया, तो जल कौन पहुंचाएगा? जाइलम पहुंचाएगा जल, और फ्लोएम पहुंचाएगा फल, यानी कि भोजन पहुंचाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा के लाल किले में प्रसिद्ध मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो राइट आंसर शाहजहां ने आगरा के प्रसिद्ध लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। वहीं आपको याद रखना है कि शाहजहां ने लाल किला बनवाया, ताजमहल बनवाया, जामा मस्जिद भी किसने बनवाया? शाहजहां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध चरित बौद्धों का पवित्र ग्रंथ है और इसको किसने लिखा है? तो राइट आंसर अश्वघोष ने बुद्ध चरित को लिखा है, इसे आपने याद रखना है। वहीं आपको बुद्ध से याद रखना है कि बुद्ध की मृत्यु कब हुई थी? चार सौ तिरासी बीसी, चार सौ तिरासी बीसी और जन्म कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ बीसी में महात्मा बुद्ध का जन्म होता है और इनकी मृत्यु कहाँ होती है? कुशीनगर में। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है? तो राइट आंसर विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है, यानी कि ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प कौन करता है? विटामिन के हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो आगा खां कप हॉकी से संबंधित है, इसे आपने याद रखना है। और हॉकी इंडिया का नेशनल गेम है। हॉकी के जादूगर के नाम से किसे जाना जाता है? मेजर ध्यानचंद को हॉकी के जादूगर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काकरापार परियोजना किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो आपसे मैंने कल पूछा था, सिंधु सभ्यता में काली चूड़ियों का संबंध किससे है? तो राइट आंसर काली बंगा से काली चूड़ियों का संबंध है। ब्लैक बैंगल्स कहाँ से रिलेटेड है? काली बंगा से। इसे आप लोग याद रख लेंगे। वहीं आपको धौलावीरा से याद रखना है कि धौलावीरा में क्या पाया गया था? वाटर रिजर्वियर पाया गया था धौलावीरा में। सो फ्रेंड, ये थे आपके आज के सभी important questions. Hope so guys आपको ये सभी क्वेश्चन समझ आए होंगे। और गाइस आप सभी इनके नोट्स जरूर बनाएं और साथ ही आप हमसे टेलीग्राम पर जुड़ जाएं, जिससे हमारा और आपका डायरेक्ट लिंक बन सके और हम आपको नोट्स प्रोवाइड करा पाएँ। So guys share and subscribe Next Fame channel. Thank you very much. Best of luck for your exam, best of luck for your future.